Hello friends, welcome to English Rank channel. हम शिमला में एक आध हफ्ते रुकने की सोच रहे हैं। राहुल एक आध दिन में आ जाएगा, मैं एक आध महीने में पैसे लौटा दूंगा और दीदी की शादी एक आध साल में हो जाएगी। फ्रेंड्स, इन सभी hindi सेंटेंसेस में एक वर्ड कॉमन है, एक आध। और अक्सर हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में बोलते हैं एक आध हफ्ता, एक आध दिन, एक आध घंटा। एक आध को इंग्लिश में बोलने के लिए यूज़ किया जाता है और सो, और सो। चलिए सेंटेंस स्ट्रक्चर समझ लेते हैं। सेंटेंस प्लस और सो। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो मेन सेंटेंस है वो टेंस के अकॉर्डिंग आएगा और इसके बाद ऐड करेंगे और सो। चलिए एक एग्जाम्पल के हेल्प से समझ लेते हैं कि सेंटेंस को कैसे फ्रेम करेंगे। आपके सामने hindi में एग्जाम्पल है, मेरी पढ़ाई एक आध घंटे में पूरी हो जाएगी। So main sentence is my study will be completed in an hour और इसके बाद ऐड करेंगे और so. So now complete sentence is my study will be completed in an hour or so. चलिए कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। हम शिमला में एक आध हफ्ते रुकने की सोच रहे हैं। We are planning to stay in Shimla for a week or so. We are planning to stay in Shimla for a week or so. Rahul एक आध दिन में आ जाएगा। Rahul will come in a day or so. Rahul will come in a day or so. मैं एक आध महीने में पैसे लौटा दूंगा। I will return the money in a month or so. I will return the money in a month or so. दीदी की शादी एक आध साल में हो जाएगी। Sister will get married in a year or so. Sister will get married in a year or so. Friends, आपके लिए दो प्रैक्टिस सेंटेंसेस हैं। मैं एक आध बार उसके घर गया था और मैंने एक आध बार ड्रैगन फ्रूट खाया है। आप इन दोनों सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, अपने आंसर्स कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। एंड I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है और यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और English Rank Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Keep learning and thanks for watching.